Rekhta foundation का ये बेहद ख़ास प्रोग्राम है guftugu, और guftugu में आज है हमारे साथ बेहद ख़ास मेहमान जानी मानी एक्टर Rohini Hattangadi.
मुझे बड़ी चिंता हो रही है भाऊ, न जाने इन्हें क्या हो गया है। अजय के जाने के बाद बिखर से गए हैं। मैं कितना समझाती हूँ कुछ ज्ञान ध्यान में जी लगाओ, मगर नहीं। कभी कभी डरती हूँ कुछ कर न बैठे।
भाभी धीरज।
सुनो पार्वती।
हम्म।
Rohini Hattangadi cinema, रंगमंच और टेलीविजन की जानी पहचानी अभिनेत्री Rohini Hattangadi. 1982 में आई सर रिचर्ड एटनबरो की फिल्म Gandhi में कस्तूरबा Gandhi की भूमिका निभा रही थीं Rohini Hattangadi.
क्यों, क्या हुआ?
तारा से ये कहलवाया तुमने कि मैं जाऊं और पाखाने धोऊं।
कहलाया था ये हर एक को करना है।
ये तो छोटी जात का काम है।
इस जगह पर ना कोई छोटा है ना बड़ा, और ना ही किसी काम को ओछा समझो।
मैं तुम्हारी पत्नी हूं।
तो ये बहस कैसी? ये मेरी बात नहीं, सिद्धांत की बात है। या तो तुम ये खुशी से करोगी या फिर बिल्कुल नहीं।
तो ना ही सही।
Rohini Hattangadi का जन्म पुणे के सांस्कृतिक हलचलों से भरे एक परिवार में हुआ। उनके पिता एक रंगकर्मी थे, जिनसे प्रभावित होकर उनमें भी थिएटर और नृत्य के प्रति रुचि पैदा हुई। पुणे के रेणुका स्वरूप मेमोरियल हाई स्कूल से पढ़ाई करने के बाद Rohini Hattangadi NSD यानी National School of Drama से acting सीखने के लिए Delhi आ गई। ग्रेजुएशन के दौरान NSD में बेस्ट एक्टर और बेस्ट ऑलराउंड स्टूडेंट के अवार्ड्स पाने वाली Rohini Hattangadi की दिलचस्पियां शुरू में फिल्म अभिनय की तरफ नहीं थी। वो थिएटर को ही अभिनय की कला का केंद्र मानती थी। कुछ समय तक थिएटर की दुनिया में छाप छोड़ने के बाद Rohini Hattangadi Saeed Mirza की अरविंद देसाई की अजीब दास्तान, Albert Pinto ko ghussa kyun aata hai और रविंद्र धर्मराज की चक्र के छोटे किरदारों में नजर आईं। Rohini Hattangadi की पहली बड़ी कामयाबी बनी सर रिचर्ड एटनबरो की Gandhi, जिसके लिए उन्हें BAFTA award for best actress in a supporting role का अवार्ड दिया गया। Academy award for best actor का खिताब जीतने वाली इस फिल्म के लिए Rohini Hattangadi दुनिया भर में पहचानी जाने लगी।
उसी के आसपास आई महेश भट्ट की फिल्मों Arth और सारांश में अभिनय के लिए Rohini Hattangadi को क्रमशः Filmfare best supporting actress का अवार्ड मिला और बेस्ट एक्ट्रेस के लिए नॉमिनेट भी की गई। 1990 में आई फिल्म अग्निपथ में अमिताभ बच्चन की मां का किरदार निभाने के बाद Rohini Hattangadi घर घर में जाना पहचाना नाम बन गई।
अभी बोलो कोई मेरे बाप को बुरा बोले, हैं? काट कर फेंक डालेगा।
तेरे पिताजी कहते थे इंसान भी पहले जानवर था, सदियां लगी उसे जानवर से इंसान बनने में, लेकिन तुझे इंसान से जानवर बनने में जरा भी वक्त नहीं लगा।
बस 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 बस।
Rohini Hattangadi की गिनती हिंदुस्तान के सबसे संजीदा एक्टर्स में होती है। थिएटर, मेन स्ट्रीम और पैरेलल सिनेमा और टेलीविजन, इन सभी धाराओं में उन्हें बराबर की शोहरत हासिल है। बहुत बहुत स्वागत है रोहिणी जी।
शुक्रिया।
आपका तो जन्म पूना में हुआ और ऐसा है, जाना जाता है कि आपके घर में कुछ कल्चर का और इसका माहौल, जैसे कि आपके पिता को कुछ इसमें शौक़ था, क्या किस तरह का परिवार है?
जी। जी जी। अ, मेरे पिताजी अ, नाटक के बहुत शौकीन थे। शौकीन यानी इन the sense वो acting भी करते थे और बम्बई में वो अक्सर रहा करते थे, तो बम्बई के काफ़ी जो जाने माने थिएटर ग्रुप्स हैं उनके साथ जुड़े हुए थे और नाटक का शौक़ वहाँ से ही थोड़ा सा पैदा हुआ मुझमें भी। लेकिन हम पूना में रहते थे वो शुरू शुरू में, यानी मैं आठ साल की थी तब तक वो बम्बई में थे, बाद में वो पूना चले आए।
हम्म, हम्म।
आ, लेकिन उससे पहले आ, <laughs> मेरी माँ जी आ, वो आ, चाहती थी कि मैं और कुछ करूँ, तो मैं जब मेरे समझ में नहीं आ रहा था तभी उन्होंने मुझे डांस क्लास में दाखिल कर दिया, शौकिया तौर पे जैसे। तो वहाँ पे थोड़ी सी मेरी जो स्टेज फ्राइट होती है या मुझे अच्छा लगता है ये, तब मुझे पता चला कि कोई कहे कि रोहिणी डांस सीखती है तो रोहिणी करके दिखाओ, तो रोहिणी उठ जाती थी और करके दिखाती थी। इस तरीके से मुझ में वो सब पैदा हुआ। उसके बाद शुरू में मैंने मेरे Father के साथ काम नहीं किया। पहले हम, because ये मेरा डांस का जो वो था, तो डांस के लिए मुझे एक नाटक में लिया गया जो चिल्ड्रंस प्ले था, और वहाँ से वो नाटक की, नाटक का शौक़ जिसे कहते हैं वो मुझ में पैदा हुआ। और फिर बड़े नाटकों में तब मेरे पिताजी ने मुझे बाद में अपने नाटक में ले लिया और वहाँ से मेरा <laughs> क्या कहते जर्नी शुरू हुआ।
<laughs> आप लोग कितने भाई बहन हैं?
एक भाई और मैं।
आप बड़ी हैं?
नहीं, मैं छोटी <laughs> छोटी हूँ।
हाँ, आप छोटी हैं। हाँ, हाँ।
बाकी कोई थिएटर में नहीं है ऐसा, आई मीन क्या कहते हैं, प्रत्यक्ष थिएटर में नहीं है, लेकिन मेरे भाई साहब को संगीत का शौक़ था। खुद संगीतकार वगैरह नहीं थे, लेकिन वो इंजीनियर थे, लेकिन बैकग्राउंड म्यूज़िक का उनको काफ़ी ज्ञान था और वो बैकग्राउंड म्यूज़िक छोटे छोटे Plays जो होते हैं, वन एक्ट Plays, कॉम्पिटिशन्स होती थी, काफ़ी कॉम्पिटिशन्स होती थी, तो उसमें वो बैकग्राउंड म्यूज़िक, और मुझे याद है उनके पास इतना सारा कलेक्शन था और उस ज़माने में तो टेप्स का कलेक्शन होता है, आई मीन डिजिटल तो था नहीं, लेकिन भर भर के उनके पास म्यूज़िक हुआ करता था, मैग्नेटिक टेप्स हुआ करते थे और सिर्फ याद से वो पर्टिकुलर वो निकालते थे और बैकग्राउंड म्यूज़िक वो दे देते थे, खुद ऑपरेट करते थे।
हम्म, मैग्नेटिक टेपों का।
तो वो थोड़ा सा बैकग्राउंड था, तो उसकी वजह से मेरे ख्याल में माहौल जो था वो नाटक का ही था ज़्यादातर।
वैसे आपके Father का प्रोफेशन, मतलब आय के लिए, परिवार चलाने के लिए वो क्या करते थे?
नहीं, वो नौकरी करते थे, बीएससी थे, आई मीन ऐसा कोई इंजीनियर वगैरह नहीं थे। मेरे भाई साहब इंजीनियर हैं, लेकिन वो एक नौकरी करते थे, लेकिन उनका ज़्यादा रुझान <laughs> बिजनेस पे था, लेकिन वो कुछ चला नहीं तो पूना आ गए और नौकरी कर ली उन्होंने, बस।
हम्म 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 हम्म। तो पूना में नौकरी करते हुए भी वो मुंबई आके acting और ये सब किया?
नहीं, शुरू में जब बम्बई में थे तब उनका बिजनेस था, जो बंद करके फिर वो पूना आ गए और फिर नौकरी कर ली, ऐसा हुआ।
अच्छा। हाँ हाँ। तो वो उनके दिल में ये कुछ शौक भी था कि कुछ जो वो करते हैं वैसे उनके बच्चे भी करें, और उसके लिए वो इनकरेज करते थे, या माँ भी, सब लोग? क्योंकि वैसे भी देखा जाए महाराष्ट्र में तो ये कल्चर ही है, मतलब इसको कोई बुरी चीज़ नहीं माना जाता कि कोई डांस में चला गया, कोई थिएटर में चला गया, तो उसको अच्छा माना जाता है।
जी।
तो कल्चर ही है एक तरह से।
जी।
मैंने मराठी थिएटर की हिस्ट्री पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई तो मैंने ये पाया कि अब 200 से ज़्यादा वर्षों की एक यात्रा जो है उसकी अपनी एक लीगेसी है, और पूना में या महाराष्ट्र के अलग अलग शहरों में काफ़ी इसका इसको इज़्ज़त की नज़र से देखा जाता है। तो आपके पिता चाहते थे कि आप भी ये करें?
आ, चाहते थे ऐसा आ, मैं नहीं कहूँगी, लेकिन मुझमें वो हुनर है ये उनको पता था, और जब मुझे सराहा जाता था तो अच्छा भी लगता था उनको। और असल में जो मैं ग्रेजुएट थी, ग्रेजुएट हूँ, बीएससी हूँ, और वो पहले था मेरा कि मुझ पे वो एक तलवार हुआ करती थी कि कहीं पे फेल वेल हो जाए तो सब बंद हो जाएगा। तो उस हिसाब से मैं स्टडी भी उतना ही, पढ़ाई भी उतनी ही करती थी और एक्स्ट्रा करिकुलर activities में भी बहुत थी। तो ये आ, हुआ कि आफ्टर ग्रेजुएशन, ग्रेजुएट होने के बाद मैं नौकरी ढूंढ रही थी। ज़ाहिर है बीएससी होके केमिस्ट्री में बीएससी थी तो नौकरी ढूंढ रही थी। तो उसी वक्त मेरे Father ने ही मुझे एक कटिंग दिखाया कि ये 25 स्कॉलरशिप्स केंद्रीय सरकार की है, जिसमें नाटक, संगीत ये सब इंक्लूडेड है। उसमें से नाटक एक भाग था। तो <laughs> मैंने उसमें अप्लाई कर दिया। उसमें अप्लाई करने के बाद मैं सिलेक्ट हो गई और फिर National School of, और एक्चुअली उन्होंने ही मुझे बताया कि गुरु का नाम लिखना था उस फॉर्म पे। तो गुरु का नाम कौन सा लिखे, अभी संगीत है, कुछ डांस है तो गुरु हो सकता है, अभी गुरु का नाम कौन सा? तो उन्होंने ही बताया कि अलकाजी साहब का नाम लिखो, और क्योंकि उन्होंने अलकाजी साहब को बम्बई में देखा था, तो अलकाजी साहब का नाम लिखो और National School of Drama का नाम लिखो।
देखा था। हम्म हम्म हम्म।
तो उस हिसाब से मैंने लिख दिया और मेरी एडमिशन हो गई वहाँ पे।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, तो जब आप National School of Drama पहुंची तो उस दौर में तो अलकाजी साहब डायरेक्टर हुआ करते थे और आपका बैच बहुत छोटा बैच हम देखते हैं कि आ, है।
जी। जी। <laughs>
क्यों इतने आ, सा, आ, सात या आठ लोग ही आपके बैच में आ, हैं?
जी। नहीं, असल में जब मैं फर्स्ट ईयर में चली गई तो रजिस्टर पे तो चौदह लोग थे। उस वक्त बैचेस भी मेरे ख्याल में बीस से ज़्यादा, बीस इक्कीस से ज़्यादा स्टूडेंट्स नहीं हुआ करते थे। तो चौदह थे, चौदह में से बारह दाखिल हुए वहाँ पे और चार अपने अपने कारण की वजह से फर्स्ट ईयर के बाद निकल गए। तो इसलिए फिर हम दो डायरेक्टर्स, दो एक्ट्रेसेस, दो एक्टर्स और दो स्टेज क्राफ्ट वाले, ऐसे हम <laughs> दो दो करके आठ की बैच हो गई वो।
हम्म हम्म। और इस तरह एक बिल्कुल आ, अलग राज्य और अलग संस्कृति से निकलकर Delhi, जो देश की राजधानी है, वहाँ पहुँचने के बाद आ, कैसा आपको एहसास था? क्योंकि अब वहाँ आपकी एक नई तरह से पढ़ाई शुरू होनी थी और एक नया बिल्कुल माहौल था और आप तो मराठी भाषी थीं, तो कैसे आप उस माहौल में अपने आप को पा रही थीं?
जी। मैं पूना से थी और हिंदी क्या कहते हैं वो वर्धा की परीक्षाएं वगैरह भी दी दी थी मैंने, लेकिन बोलने का उतना वो नहीं था। बीइंग पूना में मराठी ही ज़्यादा चलता था, कोई ज़्यादा हिंदी वगैरह ऐसा कोई इन्फ्लुएंस नहीं है वहाँ पे। अंग्रेज़ी तो और भी दूर, क्योंकि अंग्रेज़ी में सिर्फ पासिंग मार्क्स <laughs> हुआ करते थे बीइंग अ साइंस स्टूडेंट। तो थोड़ी सी मैं चुप चुप रहा करती थी। और उसी वक्त मुझे याद है किसी ने मुझे बताया था कि बम्बई से एक लड़का आने वाला है और जयदेव हट्टंगड़ी नाम है उनका। तो मैंने सोचा अरे अरे वाह, तो कोई तो मराठी है वहाँ पे। और जब मैं वहाँ गई तो बिल्कुल अलग था कि मराठी उनको आती थी लेकिन बहुत कम आती थी, क्योंकि वो पढ़े थे खालसा में और कॉन्वेंट स्कूल में गए थे, तो अंग्रेज़ी बहुत अच्छी थी, हिंदी बहुत अच्छी थी और मराठी का वो बात भी नहीं कर रहे थे। तो मैंने सोचा अब मेरा क्या होगा। <laughs> लेकिन बाद में उन्हीं से दोस्ती ज़्यादा हुई। और जैसे वहाँ पे ये था, हम कभी एग्ज़ाम्स में कभी तीन घंटा बैठ के हमने पेपर नहीं लिखा। वहाँ पे एग्ज़ाम्स का मोड एकदम अलग था कि एक हमको प्रोजेक्ट दिया जाता था, हम उस पर काम करते थे, उसको एक लॉन्ग ऐसे काइंड ऑफ थिंग ऐसे हम लिखते थे, वो सबमिट कर देते थे। और जिस दिन एग्ज़ाम है, जिस वो परीक्षा है, उस दिन सारा स्टाफ और हमारे क्लास के स्टूडेंट्स ऐसे बैठते थे और अपने अपने विषयों पर हम बात करते थे। तो उस हिसाब से आपको वो मुझे बहुत अच्छा लगा मोड ऑफ एग्जामिनेशन, क्योंकि वो बिल्कुल ही अलग था, कोई बैठ के तीन घंटा पेपर नहीं लिखना पड़ता था।
पेपर नहीं लिखना था।
और जब तक आपको मालूम नहीं है आपकी सब्जेक्ट के सब्जेक्ट के बारे में, तो आप बोल भी नहीं सकते हैं उसके ऊपर। तो पूरी जानकारी होने होनी ही चाहिए अगर आपको उस सब्जेक्ट के बारे में बोलना है। तो ये बहुत अच्छा था। लेकिन जब हम सबमिट करते थे तो हिंदी या इंग्लिश, अब मैं सोचती थी मराठी में और लिखती थी इंग्लिश में, तो जो सोचना और लिखना वो ट्रांसलेट हो जाता था और वो कभी-कभी गलत गलत भी हुआ करता था। तो मैं Jaidev Ji को दिखाती थी फर्स्ट ईयर में कि ये ऐसे ऐसे मैंने लिखा है, और वो बोलते थे रोहिणी ऐसा नहीं लिखते हैं, ये ऐसे, ये एक्सप्रेशन ऐसा करते हैं। और फिर धीरे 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 थोड़ी सी मेरी अंग्रेज़ी ठीक ठाक होने लगी। तो उस तरीके से उन उनसे मेरी पहचान बढ़ी। और वो भी सत्यदेव दुबे जी के पास National School of Drama से पहले वो काम करते थे, थिएटर यूनिट में काम किया है उन्होंने। तो उनकी भी थिएटर की बैकग्राउंड थी, मेरी भी थिएटर की बैकग्राउंड थी। I mean Poona में काफ़ी मैंने प्लेस किए थे, वन एक्ट प्लेस किए थे, कॉम्पिटिशन्स के प्लेस किए थे, क्योंकि मराठी में वो है माहौल, क्योंकि तो उस हिसाब से वो भी he was from that background, I was from that background, so थोड़ा सा बड़ा। <laughs>
अच्छा, इसको अगर छोड़ दें छोटे मोटे कल्चरल एडजस्टमेंट्स के मामले, लैंग्वेज का मामला, इसके अलावा National School of Drama में पढ़ाई करते हुए आपको ये लगने लग गया था जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था कि यही वो जगह है जो आपको चाहिए थी और यहाँ से ही जो सीखेंगे उसी में मज़ा है और उसी में ज़िंदगी आगे गुजारना है?
वहीं पे थोड़ा सा मुझे एहसास हुआ कि हाँ ये भी हो सकता है, क्योंकि चली गई थी तो थिएटर के लिए ही चली गई थी वहाँ पे, लेकिन वहाँ का माहौल इतना अलग था कि वहाँ पे इतने सारे इवेंट्स हुआ करते थे। पड़ोस में कथक केंद्र था, संगीत नाटक एकेडमी थी, उस उसके प्रोग्राम्स हुआ करते थे, कमानी थिएटर था उसमें सारे प्रोग्राम्स हुआ करते थे, आईएफएक्स थिएटर में जाके हम लोकल जो Plays हुआ, हुआ करते थे वो देखते थे, त्रिवेणी था जहाँ पे एग्जीबिशंस वगैरह लगा करते थे, फिर श्रीराम सेंटर मुझे लगता है हमारे सामने ही बिल्टअप हुआ है, तो वहाँ पे भी Plays हुआ होने लगे। तो वो मंडी हाउस का जो माहौल था वो बहुत ही आ, क्या कहते हैं एनलाइटनिंग ऐसे था, जिसकी वजह से हम ओपन अप हुए। और फिर अलकाजी साहब का वो भी था कि ये यानी सुबह से लेके नियरली सात बजे से लेके रात को आठ बजे तक हम उसी माहौल में रहा करते थे, यानी क्लासेस हुआ करते थे, हमारी रिहर्सल्स हुआ करते थे, फिर साथ में रहा करते थे हॉस्टल में, तो डिस्कशंस हुआ करती थी, साथ में खेलते थे, I mean साथ में ही सब, तो माहौल इतना अच्छा था वो। और बाकी सारे स्टूडेंट्स अलग अलग स्टेट्स से आए थे, तो पूरी दृष्टिकोण जो है वो एकदम से बदल गया था एंड then वो अच्छा लगने लगा था उस वक्त, और जितना भी मैं ले लूँ उतना कम है ऐसा लगने लगा था तब। और जो भी कहा करते थे कि ये करो तो हम वही करते थे, और उसकी वजह से काफ़ी दृष्टिकोण में बदल आ गया। यानी जो मैं शायद <clears throat> दस साल में सीखती वो तीन साल में मैंने पूरा देख लिया था। यानी फिल्म्स भी देखा करते थे, मैक्स मुलर भवन में जाके एक रुपये में फिल्म देखा करते थे, तो वर्ल्ड सिनेमा भी हमारे सामने था।
तो आ, लेकिन उसके बाद जब ये हुआ कि अब आप समझ सकते हैं मिडिल क्लास फैमिली पूना और लड़की तो पीछे तो अभी शादी कर लो शादी कर लो का होना ही था। तब मैंने सोचा कि अगर मैंने यहाँ पे तीन साल इतना अच्छा मुझे माहौल मिला है इतना इतना मैं बदल गई हूँ कल्चरली तो should I restrict myself तो तब मैं मुझे पता चला कि नहीं मुझे यही करना है। वहाँ जा छोड़ते वक्त NSD छोड़ते वक्त मुझे लगा कि नहीं यही करना है और मैं यही करूँगी। प्रोफेशनली करूँगी या नहीं तब तक आ, मेरा डिसाइडेड नहीं था क्योंकि यहाँ आके मुझे वो भी फेस करना था कि भैया शादी कर लो। तो यहाँ पे जो आपने कहा कि माहौल तो लोगों को अच्छा लगता है नाटक का वो एक परंपरा है लेकिन जब बात आती है औरतों ने मैं सेवेंटीज़ की बात कर रही हूँ बात आती है कि मैं थिएटर भी करूँगी तो थोड़ा सा वो होता है कि नहीं पहले घर का देख लो बाद में थिएटर। ये अगर ऐसा है तो मैं क्या करूँगी? तो वहाँ पे मुझे थोड़ा सा सख्त होना पड़ा। I I had to put my foot down कि नहीं मैं शादी के बाद थिएटर करूँगी। ये मैंने जब बोल दिया तो फिर ये हुआ कि कौन है ऐसा? तो तब तक तो Jaidev Ji का और मेरा थोड़ा सा थोड़ा सा क्या हो ही गया था और मैंने उनका नाम बता दिया। और फिर जो हुआ कि मेरे Father ने थोड़ा सा वो किया कि तुम दोनों भी फ्रीलांसिंग करोगे तो कैसे रहेगा? I mean father का ही दिल है though he was a theatre person उनका Father बोल रहे थे। तो मैंने कहा कि चलो हम एक साल हमको दे दो हम देखेंगे अगर नहीं होता है तो हम में से कोई एक नौकरी कर लेगा। लेकिन दोनों को कॉन्फिडेंस आ गया मेरे Father को कॉन्फिडेंस <laughs> मिला और फिर उन्होंने कहा कि अच्छा चलो ठीक है गो अहेड। और इस तरह से वो थोड़ा सा वहीं पे शुरू हुआ था कि नहीं मुझे इसी में काम करना है और यही करना है जो मुझे अच्छा लगता है। और अगर मैं नौकरी भी कर लेती थी तो फिर भी वो आर्टिस्ट की तरह ही नौकरी करती थी <laughs> कर लेती अगर करती मैं। तो तब तक थोड़ा सा डिसाइड हुआ कि नहीं देखते हैं इसी में काम करेंगे।
तो अगर वापस मैं थोड़ा स्कूल के दिनों की बात करूँगा आपसे, आ, कि तब वो ज़माना नहीं था जब बहुत स्पेशलाइजेशन पर ज़ोर दिया जाता था। अलकाज़ी साहब के ज़माने में उतना स्पेशलाइजेशन पर ज़ोर नहीं देते थे, ख़ासतौर पर स्टेज क्राफ्ट को ही वो बहुत ज़्यादा, कहीं स्टेज क्राफ्ट अगर आपने सीखा तो फिर आप acting, डायरेक्शन, राइटिंग, जो दूसरी चीज़ें।
नहीं, आ, मुझे एक यहाँ पे बताना आ, बता सकती हूँ यहाँ पे, क्योंकि हमारा जो करिकुलम था वो वेल डिफाइंड था। ड्रामेटिक लिटरेचर जिसमें हम Asian drama, modern Indian drama, classical Indian drama, western drama ये पढ़ते थे। उसमें से एक रिप्रेजेंटेटिव प्ले लेके हम वो पढ़ते थे। और दूसरा स्टेज क्राफ्ट, स्टेज क्राफ्ट में set designing, lighting, theatre architecture, makeup, ये ये सारी चीज़ें। और इवन फर्स्ट ईयर में हमने कारपेंट्री भी की है, तो ये सारी चीज़ें हुआ करती थी। और acting था जिसमें dance, yoga, music, interpretation, improvisation, acting theory, ये सब उसमें आता था। So it was well defined. First year सबके लिए एक जैसा होता था। I mean first year में स्पेशलाइजेशन हुआ नहीं, होता नहीं था। फर्स्ट ईयर में देखा जाता था कि किस में गति है। जैसे <laughs> मुझे याद है <clears throat> हमारे क्लास में सारे लोगों को एक्ट डायरेक्शन चाहिए थी, लेकिन <laughs> वो सारे लोगों को नहीं मिली, क्योंकि वाइवा में स्टाफ और स्टूडेंट्स जब बात करते हैं तो तब हमको पूछा गया और सबने जब डायरेक्शन कहा तो बाद में कहा आप नहीं, आप acting कर लेना, उसमें आपको ज़्यादा वो है। तो हमको acting मिली। तो सेकंड और थर्ड ईयर में हम acting specialization थी। अभी ये होता है कि फर्स्ट ईयर में तो हमको सारी चीज़ों का एक ज्ञान मिला है। जैसे लाइटिंग अगर करनी है तो लाइट यानी क्या होता है, लाइटिंग की वजह से क्या होता है, कैसे लाइट लेनी है, एक्टर के लिए वो तो बहुत ज़रूरी है। Even stage set designing, set designing अगर आपको यानी फर्स्ट ईयर में हमने मॉडल्स भी बनाए थे, तो पहले इंट्रोडक्टरी तो हमको सब मालूम है, उसके बाद जब आप जाते हो तो आप स्पेशलाइजेशन करते हो। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्टेज क्राफ्ट पे वो था। एक तो अलकाज़ी साहब खुद अच्छा एक्टर थे, बहुत अच्छे एक्टर थे, तो एक्टरों से काम कैसे निकालना है, कभी-कभी एक्टर को छोड़ देते थे कि हाँ डेवलप करो और मैं देखूंगा, और फिर वो मॉनिटर करते थे। कुछ लोगों को करके बताते थे कि ये ऐसा करो, you know, so he was a best director. और तीसरी बात यह है कि स्कूल में सिर्फ आप एक्टर हो या सिर्फ आप स्टेज क्राफ्ट के हो तो ऐसा नहीं है। स्टेज क्राफ्ट वाले स्टूडेंट्स भी कभी कभी स्कूल प्रोडक्शन में acting करते थे। और हम जैसे हमको अगर यानी एक्टर्स को अगर कोई रोल नहीं मिला तो हम कॉस्ट्यूम भी कर लेते थे या कहीं पे असिस्टेंट भी कर असिस्टेंसी भी करते थे। तो ऐसा है कि सिर्फ एक उस पर कंसंट्रेशन नहीं था, सब पे कंसंट्रेशन था। दूसरी बात यह है कि करिकुलम से आगे जाके आपके माइंड को ट्रेन करने के लिए मेरे ख्याल में हमको जो कुछ projects out of the curriculum जहाँ तक मुझे याद है हमारी बैच को दिए थे, वो एक एस्थेटिक्स नाम का एक वो एक प्रोजेक्ट दिया था कि arts and crafts in Mohenjodaro and Harappa and Gupta period. तो उसमें क्या करना है, करना ये है कि आर्ट और क्राफ्ट उसमें क्या होगा, कैसे होगा। यानी सिंपल सा एग्जांपल है, कार्ट मिली है वहाँ पे, एक खिलौना मिला है जिसमें पहिए हैं। अगर पहिए हैं तो ट्रेड होगा, यानी ट्रैवल होगा, ट्रेड होगा। आपको कॉइन्स भी मिले हैं, मेसोपोटामियन संस्कृति के कॉइन्स भी मिले हैं वहाँ पे। दूसरा, अगर पहिया होगा तो पॉटरी भी उतनी ही ज़्यादा होगी, यानी हैंडमेड प्रॉपर पॉटरी, यानी ऐसे वो करके नहीं, लेकिन व्हील की पॉटरी, और वैसे आपको वो भी मिले हैं, टुकड़े भी मिले हैं कि जो अगर लगाया तो अच्छा अच्छा वो पॉट मिलेगा, वो भी है। एक डांसर की मूर्ति मिली है जो बैंगल्स वगैरह और ऐसे खड़ी है, तो वो खुद को अडोर्न करने की वो है कि कहीं ना कहीं पे वो सौंदर्य दृष्टि तो होगी वहाँ पे। कॉइन्स पे जो फिगर मिली है तो योगा जैसे फिगर है, तो डाइटीज़ का, यानी आप एक छोटे से हिस्से आप किस तरह से बिल्टअप कर सकते हो। तो तब तो हमको बहुत अच्छा लगा था कि अरे ये ऐसा ऐसा होगा, ऐसा ऐसा होगा, और हमने पढ़ा भी। लेकिन उसका यूज़ बाद में आपके माइंड को ट्रेन करने के लिए होता है, ऐसा मैं समझती हूँ कि एक कैरेक्टर बिल्डिंग के लिए वो बाद में मैं यूज़ कर सकती हूँ। तो तब तो हमको पता नहीं था कि ये इस तरह से। अब जाके जब I think back, I mean कितना दूर का सोचा था उन्होंने कि ऐसे माइंड भी ट्रेन किया जाता है। अलकाई साहब कभी कभी पेंटिंग भी, मुझे याद है एक बार उन्होंने नेशनल एग्जीबिशन लगा था पेंटिंग का, हमको बताया कि मैं ग्यारह बजे आ रहा हूँ और जिसको आना है आ जाओ and I show you around. अब शो you around, Alka साहब खुद पेंटर और उनके साथ अगर पेंटिंग देखना है तो तो उन्होंने एक एक पेंटिंग, एक एक स्कल्पचर हमको एक्सप्लेन किया है वहाँ पे। अब एज एन एक्टर मैं सोचती हूँ पेंटिंग में मुझे क्या है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगेन आपकी जो दृष्टि है वो बढ़ाने के लिए, यानी इस तरह की चीज़ें होती थी। तो ये नहीं था आप जैसा कह रहे हैं कि सिर्फ स्टेज क्राफ्ट पे कंसंट्रेशन था, वो नहीं था, क्योंकि शोजो सातो आ गए थे जिन्होंने हमको इबारागी ये जापानीज़ प्ले हमने किया। डॉक्टर शिवराम कारंथ आए थे, उनके साथ हमने यक्षगान किया, यक्षगान का प्ले किया भीष्म विजय नाम का। दांतोंस डेथ में स्टेज क्राफ्ट के लिए, आई मीन सेट डिज़ाइनिंग के लिए ब्रायन करा नाम के आए थे सेट डिज़ाइनर इंग्लैंड से, उनके साथ स्टेज क्राफ्ट वालों ने काम किया। तो ऐसा नहीं है कि एक सब पे उनकी नज़र थी और करिकुलम बहुत बढ़िया था वहाँ का। <laughs> सॉरी मैं बहुत एक्साइटेडली बात कर रही हूँ, लेकिन अभी मैं जब सोचती हूँ कितना बढ़िया उन्होंने हमको तैयार किया, ऐसा मैं हमेशा सोचती हूँ।
<laughs> नहीं, ये तो बहुत अच्छा है। हम्म हम्म। अच्छा, तो आपके रहते हुए जो आपके चाहे फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के या फिर फाइनल प्रोडक्शन में कौन-कौन से नाटकों में आ, आप हिस्सा ले रही थी? आ, कौन नाटक हम याद कर सकते हैं?
वहाँ पे काफ़ी सारे नाटक <laughs> किए हैं मैंने। आ, बिल्कुल फर्स्ट ईयर से अगर मैं मुझे याद है तो सूर्यमुख नाम का एक प्ले था लक्ष्मी नारायण लाल, उसमें वेनुरति का रोल किया था मैंने। आ, फिर सेकेंड ईयर में जाके सुल्तान रज़िया, आ, फिर अंधा युग, ये इबारागी में यानी जापानीज़ प्ले में मेन रोल किया था, मौसी का रोल किया था, one of the main roles. Yakshagana में भीष्म विजय नाम का वेश था जिसमें अम्बा अंबिका अम्बालिका की स्टोरी थी, तो अम्बा का रोल मैंने किया था उस वक्त। तो ये सारे Plays मैंने वहाँ किए हैं। और फिर स्कूल प्रोडक्शन में ये सारे Plays किए हैं। और स्टूडेंट्स प्रोडक्शन में जो डिप्लोमा प्रोडक्शन हम कहते हैं उसमें बाकी इतिहास का सेकेंड एक्ट मुझे याद है, राजेंद्र गुप्ता ने डायरेक्ट किया था और ओम और मैं थे। फिर चक्र नाम का एक विद्याधर पुंडलिक का मराठी जो हिंदी में ट्रांसलेट करके वो किया था।
ये काफ़ी सारे <laughs> Plays तब किए।
हम्म हम्म। फिर आपने क्या रेपर्टरी कंपनी में भी नौकरी की? तब
नहीं, उसके बाद तब रेपर्टरी कंपनी फॉर्म होने वाली थी, लेकिन अल्टीमेटली हमने ये सोचा कि अब अब हम यहाँ आए हैं और ज़ीरो से स्टार्ट करना था।
मतलब आप लोगों ने अपनी पढ़ाई वहाँ पूरी करके फ़ौरन मुंबई आ गए आप लोग।
फ़ौरन मुंबई आ गए। रेपर्टरी में हम नहीं गए, मैं और Jaidev Ji दोनों, क्योंकि वही सोचा कि वहाँ पे एक रेपर्टरी में जाके फिर वापस जब आएंगे, ज़िंदगी भर तो वहाँ <laughs> नहीं रह सकते हैं, वापस आएंगे तो फिर ज़ीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा, तो why should be.
हम्म हम्म।
तो बम्बई में ही, और वो नाटक का तो था ही, I mean नाटक इतना प्रगत है बम्बई में, तो उसमें उसमें ही कुछ करें ऐसा सोच के हम रिपर्टरी नहीं गए।
हम्म। और फिर बाद में आप लोगों ने कई वर्षों तक साथ में नाटक किए, मुंबई में किए, उसको एक तरह से कहिए प्रोफेशनली किए, जिससे कि आप उस पर निर्भर रह सकते थे, उस वो आपके आय का एक तरह से स्रोत था।
जी जी जी।
खुद Jaidev Ji के बाद मैं उनसे कभी मिला नहीं, सिर्फ मैंने उनका नाम सुना है। आप लोगों की लंबे समय तक साथ रहा और वो खुद यहाँ थिएटर यूनिट से वहाँ गए थे और फिर वापस। कैसे कैसा पाया आपने Jaidev Ji को अपने कला की प्रेरणाओं की दृष्टि से अगर देखें, अगर आपसी रिश्तों को एक मिनट को छोड़ भी दें तो एक एक प्रोफेशनल की तरह वो उनकी प्रेरणाएं क्या थीं Jaidev Ji की?
Jaidev Ji, जो मुझे लगता है, जो अलकाजी साहब की जो क्वालिटीज़ मैंने पाई उन उन उनमें, वही मेरे ख्याल में Jaidev Ji के साथ मैंने पाया। हम जैसे एक नाटक था हमने किया हुआ, अपराजिता नाम का नाटक था, one one woman one character play आप बोल सकते हैं, वो किया था। तो वो छोड़ देते थे मुझ पे कि तुम करो, यानी कभी भी ऐसे प्रेस नहीं किया कि यही करो यही करो, मुझ पे छोड़ देते थे। और फिर मैं करती थी और आके वो रोहिणी इस तरह से करो इस तरह। और कभी-कभी ऐसे होता था I used to get stuck कि मुझे याद नहीं हो रहा है, क्योंकि वन एक्ट वन वुमन, एक औरत डेढ़ घंटा अगर बात कर रही है तो याद करना भी बहुत मुश्किल होता था। तो उसके लिए उनका जो वो नज़रिया था कि हाँ ठीक है, नहीं याद हो रहा है ना, तो फिर मैं ऐसा करता हूँ कि इस कैरेक्टर के बारे में तुम जब बात करोगी, एक पॉइंट या एक ये कुर्सी यहाँ पे आके बात करना उनकी है, वहाँ पे जाके दूसरी कैरेक्टर, वहाँ पे जाके तीसरी कैरेक्टर, सो यानी वो चैनलाइज आपको जो करना है वो वो करते थे। और जो नए, उनको नए लोगों के साथ काम करना बहुत अच्छा लगता था <laughs> क्योंकि हमेशा वो कहते थे I can mould them.
ऐसा नहीं है कि ये करो ये करो, ऐसा नहीं कहते थे, लेकिन जो वो करते थे वो रिहर्सल में हमको ऐसे लगता था कि ये क्या कर रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं। यानी हाउस ऑफ बर्नाडा अल्बा हमने जब मराठी में किया तो उसमें भी ऐसे हुआ कि जो बर्नाडा की जो माँ है उनको उन्होंने एक बचपन के हमारे जो बड़बड़ गीत बोलते हैं वो बोलने के लिए बोला। हम ऐसा सोचते थे ये क्या है क्या है, ऐसा ही क्यों आप एक ही स्टेप आ गया ये क्यों कह रहे हैं, उसको सिर्फ बड़बड़ गीत गा के क्या होने वाला है। सो, शुरू शुरू में तो पता नहीं चलता था, but he had everything in his mind कि कैसे दिखेगा वो और क्या उससे परिणाम होगा। और जब वो नाटक हम ग्रैंड रिहर्सल में हम जब खेलते थे तो फिर पता चलता था ओ my God ये ये इफ़ेक्ट है इसका, you know ये। और जैसे उनकी वो मेड और मेन कैरेक्टर, ये दोनों आ, हमेशा आ, हमको दो स्टेप ही ले लेना, एक ही स्टेप ले लेना, ये करना। And then I got that they are like two sides of one coin. और वो बताने के लिए वो ये सब करते थे कि एक ही लाइन में तुम दोनों आ जाओ, ये बहुत बाद में पता चलता था। तो इस हिसाब से वो काम करना, मेटिकुलसली काम करना, अपने स्क्रिप्ट पे काम करना, ये तो कर ही लेते थे। एंड that I think वो उनका अलका साहब का कंट्रीब्यूशन उसमें बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वो उस तरह तरह से मेटिकुलस और very particular about so many things ऐसे थे। तो वो एक और बाकी इन्फ्लुएंस तो शुरू से थिएटर यूनिट में काम करके वो तो था ही, लेकिन ये सारी चीज़ें उन्होंने और दूसरा एक उनका पहलू जो वो पढ़ाते थे, यानी बाद में हम वापस आने के बाद उन्होंने यहाँ पे वर्कशॉप्स लेना शुरू कर दिया। अभी तो वर्कशॉप्स बहुत बहुत ज़्यादा होते थे, उस ज़माने में होते नहीं थे वर्कशॉप्स। और वर्कशॉप में यही होता था कि इंट्रोड्यूस करना। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हुआ करते थे जिनको नाटक का न पता नहीं है, पर फिर भी उनको इंट्रोड्यूस करना नाटक से, तो वो हमेशा कहते थे कि मुझे एक्टर इसमें से नहीं मिला तो चलेगा, मुझे एक स्पेक्टेटर अच्छा बनाना है कि नाटक कैसे देखना है, नाटक क्यों देखना है, नाटक में देखने लायक क्या है, नाटक में अप्रिशिएट करने लायक क्या है। यानी एक्टर नहीं मिलेगा तो चलेगा। और ऐसे कुछ लोग हैं कि no no this is not my cup of tea, ऐसे करके अगर तीन मील दूर जाए तो वो भी मुझे चाहिए।
अच्छा।
<laughs> तो ये उनकी बात और बहुत अच्छा पढ़ाते भी थे। As a teacher he was very good, as a director he was very good.
हम्म, हम्म। तो इस तरह से आप लोगों ने लंबा समय यहाँ पर थिएटर किया और उस बीच आपके पास पहली बार फिल्म का कोई एक बड़ा ऐसा ऐसा कोई मौका कि वो एक दुविधा भी होती है कि करना तो थिएटर था और अब फिल्म करनी पड़ रही है, वो मौका कब आया आपके लिए?
फ़िल्म करनी पड़ रही है <laughs> ऐसा मौका नहीं आया, लेकिन जब आ, हम थिएटर में ही आ, काम कर रही थी, मैं मराठी थिएटर में आ, काम कर रही थी और प्रोफेशनल कमर्शियल मराठी थिएटर में काम कर रही थी, तभी Saeed Mirza ये अपनी पहली फिल्म बना रहे थे, अरविंद देसाई की अजीब दास्तां। तो as a student, I mean मैं जब पूना जाती थी तो नसीर और ओम मुझसे एक साल सीनियर, तो वो एफ टी I में चले गए थे और एफ टी I Poona में, तो मैं उनको कभी कभी घर पे बुलाया करती थी घर का खाना खाने के लिए और मैं जाया करती थी वहाँ पे, तो they knew me as a as an actor. तो तब Saeed Mirza ने मुझे पूछा कि फिल्म में काम करोगे? मैंने कहा हाँ, क्यों नहीं करेंगे। तो ऐसे ऐसी है फिल्म, तो उसमें पहला काम किया, उसकी दूसरी फिल्म में भी काम किया। तो मेरा जो जर्नी है वो film, theatre, film and television ये साथ साथ चला है, क्योंकि उसी वक्त ये दो फिल्में की, उसी वक्त खानदान नाम की सीरियल आई थी, हम लोग खानदान और ये सारी सीरियल, तो खानदान में मैंने काम किया था, वो टेलीविज़न पे थी।
हम्म, हम्म।
तो उस ज़माने से तीनों स्ट्रीम्स में मैं धीरे धीरे काम करना शुरू किया था। Then मेरी तीसरी फिल्म थी चक्र, रॉबिन धर्मराज की, और चक्र के बाद मुझे Gandhi करने मिली।
Gandhi मिली। हम्म, Gandhi का किस्सा बहुत दिलचस्प होगा, उस पर आएंगे, <laughs> लेकिन ये जो फिल्में आप कर रही थी इनमें आ, आपको एक सुख तो मिल रहा होगा कि acting आ, आपको वो करके, लेकिन फिल्मों में जो काफ़ी काम और काफ़ी एक अलग सी पहचान वो तो हो नहीं पा रही थी क्योंकि ये सब ऑफ बीट फिल्में थीं, तो उससे भी कोई आपको आपके सफ़र में कोई रुकावट जैसी चीज़ आ रही थी कि फिर branding हो जाती है ख़ास तरह की?
नहीं, it was नहीं, it was it was फिल्म में काम करना it was just extension of my being an actor, ऐसा मैं उस वक्त सोच रही थी कि चलो फिल्म में भी काम कर रहे हैं, चलो टेलीविज़न टेलीविज़न में काम कर रहे हैं, फिल्म में काम कर रहे हैं, ये कभी था ही नहीं मेरा, क्योंकि मुझे acting करनी थी। बहुत लोग ऐसे सवाल पूछते हैं कि आप पूना से हैं, फिल्म इंस्टीट्यूट पूना में है, फिर भी आप इंस्टीट्यूट में ना जाके आप Delhi चली गई। तो तब ये दिमाग में ही नहीं था कि फिल्म में काम करना है। और उस ज़माने में अगर सोचा जाए तो थिएटर में ठीक है, लेकिन फिल्म में काम करती है लड़की वगैरह, ऐसा थोड़ा सा वो होगा, लेकिन फिल्म का मेरे दिमाग में भी नहीं था उस वक्त, थिएटर ही दिमाग पर छाया हुआ था। तो यहाँ आके फिर अगर छोटा ही काम मिल रहा है तो चलो एक्सपीरियंस है, चलो कैसे होता है देखते हैं, चलो ये कैमरा कहाँ रखा है, ये ये तो हमने सीखा नहीं था। तो इन दो तीन फिल्मों से हम वो सीख गए थे। तो वो एक्सपीरियंस सिर्फ एक्सपीरियंस लेने वाली बात थी। इवन टेलीविज़न में, अच्छा टेलीविज़न में ये आएगा, हाँ चलो ठीक है टेलीविज़न का करते हैं, लेकिन acting करनी है। ये सबसे बड़ा वो था कि मुझे acting करनी है, कोई भी वो मीडियम हो। तो उस हिसाब से मैंने वो शुरू किया था। और फिर Gandhi के बाद जब वापस आई तो उसके बाद it was like film industry में नोटिस करना वाली बात है। यानी वापस आके इमीडिएटली मैंने जो रोल किया है वो Arth का, Arth की शूटिंग की। यानी मई में मैं वापस आ गई और Arth की शूटिंग मेरे ख्याल में जुलाई अगस्त में मैंने स्टार्ट की। तो तब भी वो नहीं था कि मैं वहाँ से आई हूँ अभी मैं करूँगी, ऐसा भी नहीं था। रोल अच्छा लगा और तो शबाना थी साथ में, स्मिता थी साथ में, मैंने कहा हाँ अच्छी फिल्म होगी, और मैंने वो कर ली। तो फिल्म में काम करना ये नहीं था मेरा, acting करना ये मेरा मोटो था।
हम्म, हम्म। तो Gandhi फिल्म के बारे में हमको बताइए कि Gandhi फिल्म किस प्रोसेस, किस प्रक्रिया से होकर आप तक पहुंची? क्या आपको आ, अंदाज़ा था कि कास्टिंग हो रही है तो आप उसमें कहीं कास्ट कर ली जाएंगी?
नहीं, बिल्कुल उल्टा, उल्टा इन द सेंस मुझे बिल्कुल पता नहीं था। मेरा एक नाटक चल रहा था, उसके टूर पे मैं थी और हालांकि Jaidev Ji को पता था कि ऐसा ऐसा एक रिचर्ड अटेनबरा नाम के एक एक्टर हैं, वो फिल्म डायरेक्ट करने वाले हैं, क्योंकि उस वक्त नाना जोगड़ेकर नाम के एक मेकअप आर्टिस्ट हुआ करते थे, एजेड थे, लेकिन वो हमेशा बताया करते थे, उनको बहुत इन्फॉर्मेशन हुआ करती थी और Jaidev Ji के साथ उनका वो था। तो and Jaidev ji was a voracious reader, उनको पूरी इन्फॉर्मेशन हुआ करती थी। एनीवे anyway, तो मैं नाटक के टूर पे थी और वापस आ गई और मुझे पता चला कि उसी दिन मुझे शाम को डॉली ठाकुर जो लाइजों जैसी थी, जो सब लोगों को मिलवा रही थी, सब एक्टर्स एक्ट्रेसेस को मिलवा रही थी सर रिचर्ड से, तो she knew me as an actor. Hindi theatre भी हम कर रहे थे, तो as a theatre artist she knew me. तो उनका हमको मैसेज आया, तब फ़ोन नहीं था हमारे पास एनीवे, <laughs> लेकिन मैसेज आया कि ऐसे ऐसे है और रोहिणी को बता देना कि शाम को सर रिचर्ड से मिलना है। तो मेरे पास तो उसी दिन आ गई थी, तो मैंने कहा चलो जाके मिल लेते हैं। तो फिर क्यों मिल रहे हैं पता है तुम्हें, Jaidev Ji नहीं <laughs> मैंने कहा Gandhi पे फिल्म बनानी है और उसके लिए चलो मिल तो लेते हैं। ऐसे करके हम मिल के आए। मिल के आए तो अच्छा लगा, एक घंटा चाय पीते पीते हमने बात की। और since Sir Richard is also from theatre background, we were from National School of Drama, Jaidev escorted me. तो बात हुई थी थिएटर के बारे में ही, सिर्फ इतना ही मैंने बताया कि नहीं I have faced the camera, I have done two films वगैरह ऐसा कुछ। एंड we came. दूसरे दिन uh, फिर मुझे टेलीग्राम मिला कि ring me up urgently Dolly का। तो डॉली को हमने फ़ोन किया, उसने कहा कि आपको जाना है स्क्रीन टेस्ट के लिए, और उस वक्त मेरे पास पासपोर्ट नहीं था। मैंने कहा स्क्रीन टेस्ट के लिए अगर इंग्लैंड जाना है तो मेरे पास पासपोर्ट नहीं है, and within within ten days I had to leave. मैंने कहा नहीं है, तो उसने कोई बात नहीं मैं हेल्प करूँगी, ऐसे करके वही मुझे ले गई, मेरा पासपोर्ट, टेम्परेरी पासपोर्ट मिला मुझे। सब उस आठ दिन यानी दे वर लाइक ड्रीम, क्योंकि मेरा प्ले भी चल रहा था, प्ले प्ले के शोज़ चल रहे थे, और फिर पासपोर्ट मिला और हम चले गए। एक सीन दिया था हमको जो हमको वहाँ पे एनैक्ट करना था, तो उन्होंने ही आ, ये क्या कहते हैं जोड़ियाँ लगा रखी थी <laughs> कि मैं और बेन किंग्सले, स्मिता पाटिल और नसीरुद्दीन शाह और जॉन हर्ट और भक्ति बर्वे, ऐसी उन्होंने अपने आप ही जोड़ियाँ लगा रखी थी।
अच्छा।
तो हम वहाँ जाके स्क्रीन टेस्ट की वापस आ गई और फिर एक महीने बाद मुझे, पहले तो उन्होंने बताया कि आप, आप अपना वेट कम करो। तो <laughs> थोड़ी सी ओवर ओवर वेट थी तब, यानी अगर हाइट के हिसाब से फिफ्टी एट चाहिए तो I was sixty five. तो उन्होंने कहा पहले वो करो। मैंने कहा आप दे रहे हो तो मैं कम करूँ।
अच्छा, ये कहा आपने?
<laughs> नहीं, कहा नहीं, <laughs> सोचा।
<laughs> सोचा। हाँ।
तो मैंने कहा हर्ज क्या है, चलो आ, कम ही करते हैं। और फिर उसके बाद उन्होंने एक महीने बाद मुझे पता चला कि I am I have got the role. इस तरह से। <laughs>
नहीं तो जो पता चला वो तो फिर बहुत ही एक कहिए आपके लिए एक ख्वाब के सच होने जैसा ही रहा होगा, क्योंकि हाँ
हाँ, ए, एक तो क्या हुआ था उस वक्त <clears throat> अ, मैं पोस्ट इंडिपेंडेंस जनरेशन हूँ। I am now I am seventy, I am fifty one born. तो हमने Gandhi को पढ़ा है वो इंडिपेंडेंस मूवमेंट में। तो तब हम सो मैंने सोचा कि Gandhi पे फिल्म क्या बनेगी। और फिर जब मुझे पता चला कि मैंने कहा कुछ पढ़ना चाहिए तो डॉली रहती है पेडर रोड पे, तो वहाँ से वापस आते वक्त बीच में मणि भवन पे जाके
किताबें खरीद लेते हैं।
किताब खरीद ली, सत्याचे प्रयोग मराठी में ही खरीदी।
हम्म।
मैंने कहा मराठी में ही पढ़ूंगी तो ज़्यादा समझ आएगी। मराठी में मैंने वो पढ़ ली और फिर पता चला कि ओ my God, इतना इंटरेस्टिंग लाइफ है। और फिर हमको स्क्रिप्ट मिला तो स्क्रिप्ट में आ, पता चला कि किस तरह से उन्होंने पूरा लाइफ उनका आ, बताया है और ट्रीट किया है। तो उस हिसाब से शुरू शुरू में मेरे लिए वो एक रोल था कि 27 से लेके चौहत्तर तक मैं उनकी एज बता दूं, यानी धीरे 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 वो एज होते जाने वाला। और इम्पॉर्टेंट रोल ये ये सिर्फ मेरे दिमाग में था, लेकिन the magnitude of the whole film वो धीरे धीरे काम करते वक्त मेरे दिमाग में आया कि ओ my God, मैं इतनी बड़ी फिल्म में काम कर रही हूँ। शुरू में तो एक रोल करना है, यही आ, मेरे दिमाग में था। और उसके लिए जो भी आ, करना है, एक तो अंग्रेज़ी पे वर्क करना था, प्रोनाउंसिएशंस पे वर्क करना था, क्योंकि being a Maharashtrian, being Marathi, मेरे बहुत हार्ड वो थे, उनको सॉफ्ट करना था, जैसे T's and D's and W's and V's, उस पर काम करना था। उनको लहजा नहीं चाहिए था, ऑक्सफोर्ड एक्सेंट वगैरह नहीं चाहिए था, बट करेक्ट इंग्लिश।
तो उसके लिए वहाँ पे काम किया। कुसुम हैदर वो ट्रेन करने के लिए आई थी मुझे। फिर दूसरा एक बहुत बड़ा काम था <laughs> जो चरखा चलाना, क्योंकि चरखा चलाते चलाते सीन्स होने वाले थे, तो ऐसे ना हो जाए कि आप बात कर रहे हो तो चरखा बंद हो जाए और चरखा चला रहे हो तो बात बंद हो जाए, तो it should be the second nature. तो नियरली दो ढाई महीना चरखा चलाया। शुरू शुरू में बहुत मोटा सूत निकलता था, बाद में धीरे धीरे हम अच्छा सूत निकलना सीख गए। और उसी दौरान फिर ये हुआ कि हम जब वैसे जैसे मैंने चरखा चलाना सीख लिया, वैसे बेन को भी चलाना था, तो शुरू शुरू में हम अपने अपने कमरों में करते थे। फिर उनके दिमाग में ऐसे आया कि चलो हम साथ में बैठ के, तो या तो उनके सूट में या मेरे सूट में, हम चारों लोग, यानी हमारे ट्रेनर्स जो मिस्टर एंड मिसेस हांडा नाम के थे, तो वो दो और हम दो, ऐसे हम चार लोग बैठ के सूत करते थे और बात करते थे। तो उस हिसाब से बेन के साथ कनेक्ट होने के लिए भी वो काफ़ी अच्छा रहा कि कभी-कभी मैं हमेशा कहती थी मैं देख रही हूँ और मुझे कस्तूरबा के बारे में कुछ पता नहीं चल रहा है, रेफरेंसेस यानी इतनी मोटी-मोटी किताबें पढ़कर एक छोटा सा रेफरेंस कहीं मिलता था, तो उनके बारे में मुझे इंफॉर्मेशन चाहिए, तो हमेशा ऐसे कुछ उनके बेन के रीडिंग में कुछ आता था तो he used to share it with me, और मैं कभी-कभी शेयर करती थी। तो मुझे सिर्फ दो किताबें मिली थी, एक तो हमारी बा और दूसरी बा और बापू की शीतल छाया में। और बाप बा और बापू की शीतल छाया में सिर्फ आगा खान पैलेस का वो किया था वर्णन। आ, हमारी बा था किताब थी वनमाला बेन पारेख, तो उनकी आ, सिर्फ बा पे थी, तो वो अच्छी वो हो गई थी। तो इस हिसाब से फिर वो स्टडी करना, फिर किस किस तरह से कौन से सीन में मैं कितने साल की होंगी, तो बैक वर्किंग बैकवर्ड्स। कभी कभी ये भी हुआ है <clears throat> script में कि चार साल इकट्ठा हो गए हैं एक सीन में, यानी दो घटनाएं अलग अलग वो एक उसमें एक सीन में आ गई है, यानी कॉम्प्रेस जैसे हुआ है। तो उस साल में ये हुआ था, तो उस साल में मैं कितने बरस की हूँ, और फिर वो डिस्कस करना, फिर उस हिसाब से मेकअप में तब्दीलियाँ लाना, वो तो तो वो मेकअप मैन के साथ, हेयर ड्रेसर के साथ बैठ के हमने, हाँ what you have done, what you have done, तो वो मैंने पूरा वर्कआउट कर लिया था अपना। तो उस हिसाब से फिर क्या क्या करें, अच्छा इस सीन में फिर थोड़ी सी हो गई है तो थोड़ा थोड़ा हम बीच बीच में हम थोड़ा सा वाइट दिखाते हैं, फिर इस सीन में फिर एक दूसरा विग बना लिया, तीसरा विग बना, ऐसे वो वर्कआउट वगैरह किया था। तो उस हिसाब से फिर मुझे अपने गेट में या अपने उठने बैठने में वो दिखाना था, उस पर वर्कआउट किया। यानी काफ़ी चीज़ें तब वर्कआउट जब एक महीना पहले हमको वहाँ बुलाया था, उस एक महीने में एलोक्यूशन और चरखा हुआ और साथ में ये सारी स्टडी हो रही थी मेरी।
हम्म हम्म हम्म। कुल कितना समय ये फिल्म शूट हुई होगी?
पच्चीस हफ्ते, ट्वेंटी फाइव वीक्स, यानी नवंबर एंड में शुरू हुई, मेरे ख्याल में सत्ताईस नवंबर या अट्ठाईस नवंबर, I don't remember the date, उस दिन शुरू हुई और मई में लास्ट आठ दिन इंग्लैंड में शेपर्टन स्टूडियो में, और वहाँ पे जो गोलमेज परिषद और ये सारा वो मिल वर्कर्स को विज़िट किया था, वो सारे मोन्टाजेस वो लास्ट में हुए थे, मई मई तक चली वो।
पच्चीस हफ्ते। हम्म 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 हम्म। तो इस तरह से देखिए कि इस इस स्केल की पहली फिल्म आपकी वो थी, और उसके बाद आपने बहुत सा काम और भी किया, लेकिन उस स्केल की आपको याद बार बार शायद आती होगी कि ये ये कुछ था जिसका हिस्सा आप बनकर एक आपको बहुत अच्छा लगा।
जी। वो वो तो है, I mean इतनी बड़ी फिल्म में काम करना and right in the beginning of my career, क्योंकि करियर अभी अभी तो स्टार्ट हुई थी, मैं पास आउट हुई सेवेंटी फोर में, सेवेंटी सिक्स में मैंने मेरा पहला कमर्शियल <laughs> प्ले किया और फिल्म हुई एटी वन में, तो बहुत ही बिगनिंग में मुझे ये सब करने मिला। उसके बाद उस ज़माने में मेरे ख्याल में उतना उतने ओपनिंग्स वहाँ नहीं थे हॉलीवुड में, तो इसलिए शायद मैंने उस पर कंसंट्रेट कभी किया नहीं। बाद में मुझे यहाँ भी काम मिलने लगा तो यहीं पे मैंने वो शुरू कर लिया। And by the time I had my son, I had my family, so कभी वो दिमाग में ही नहीं आया। बट एक अच्छा प्रोजेक्ट करने मिला, ये इसकी मुझे बहुत खुशी है।
हम्म हम्म। अच्छा, आपने जिन थिएटर में ख़ास तौर पर जिन बड़े बड़े जिनको हम लोग जानते हैं, ख़ास हिंदी थिएटर के लोग, मनोहर सिंह और वगैरह लोगों के साथ
जी।
कुछ याद कीजिए हमारे लिए, क्योंकि अब तो वो हमारे बीच नहीं है बहुत सारे लोग। आ, उस ज़माने के ये जो वेटरन थिएटर एक्टर्स थे, डायरेक्टर्स थे, आ, उनकी क्या याद आपके मन में है?
As a as a colleague मैं यहाँ पे uh, वो करूँगी ओम पुरी के बारे में। ओम पुरी मेरे एक साल सीनियर थे, जो मैंने मेंशन किया सूर्यमुख नाम का प्ले, तो उसमें वो प्रद्युम्न का रोल कर रहे थे और मैं वेणुरति का रोल कर रही थी। असल में उस वक्त हम डबल कास्टिंग हुआ करती थी, यानी सुहास जोशी के साथ मेरा नाम था। सुहास जोशी मुझसे दो साल सीनियर थी और वो अकेली ही एक्ट्रेस थी उनके क्लास में। जैसे हमारा क्लास आठ लोगों का था, उनका भी क्लास ऐसे ही कुछ छः सात लोगों का था। तो वो बहुत समय नहीं दे पा रही थी मुझे, क्योंकि मुझे पंद्रह दिन पहले अलकाई साहब ने बताया कि तुम ये डबल कास्टिंग में रोल करने वाली हो। And I was at I was totally lost कि मुझे प्ले के बारे में भी पता नहीं चल रहा था। ऐसा प्ले था कि बहुत कुछ अलग सा ही उन उसके डायलॉग्स और उसके उसका ट्रीटमेंट था, तो मुझे पता नहीं चल रहा था क्या हो रहा है। इसलिए फिर और सुहास भी मुझे वक्त नहीं दे पा रही थी उसके बिजी शेड्यूल की वजह से। फिर मैं ओम के पास गई तो ओम ने कहा कि अच्छा ऐसा है, कल साढ़े छः बजे ओपन एयर थिएटर में आ जाओ। साढ़े छः बजे दिल्ली में ओपन एयर थिएटर में। तो <laughs> तो उसने कहा कि चलो पहले मेरे साथ एक्सरसाइज करो। वो वहाँ रेगुलरली जाके ओपन एयर में अपने डायलॉग्स बोलता था और रिहर्सल्स करता था अपने आप। तो वॉइस की भी रिहर्सल हो जाती थी, डायलॉग्स की भी हो जाती थी, और अपने अपने एक्सरसाइजेस वो अपने आप कर लिया करता था। तो मैं वहाँ गई तो सारे एक्सरसाइजेस मुझ मुझसे कर लिए। मैं एक साल जूनियर थी तो सीनियर का तो सुनना ही था, but that helped me so much. और फिर नाटक में जो मूवमेंट्स थी और एक साथ सीन्स जो थे वो हम करते थे, तो he helped me a lot that time. और उससे मैं आई I mean mean, जो सिंसियरिटी, इतना सिंसियरली काम करता था, इतना, यानी मैं उससे बहुत ज़्यादा सीखी हूँ as a as a co artist. Om was he was very dear to me. Anyway, so ये ओम के बारे में मैं कहूँगी। नसीर के बारे में भी वही। अब हालांकि मनोहर सिंह वो रेपर्टरी में हमारे सीनियर थे और उस वक्त मनोहर सिंह, उत्तरा बावकर और सुरेखा सीकरी, ये तीनों स्कूल प्रोडक्शंस में आ, काम करते थे। तो उनको देख देख के उन उनका जो अप्रोच का तरीका है, वो क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, वो हम देखते थे। और वो एक क्या कहते हैं, पेडेस्ट्रियल जैसा हुआ करता था, अरे मनोहर सिंह ऐसा करते हैं ऐसा करते हैं, कितना अच्छा, क्योंकि तुगलक तो उन्होंने किया है। तो इवन तुगलक में सौतेली माँ, और उनका एक प्रोडक्शन मुझे याद है, लुक बैक इन एंगर, वो सिर्फ चार पांच लोगों में था। उसमें इन तीनों ने इतना बढ़िया काम किया था, that that production I just can't forget. जो इम्पैक्ट हुआ था, तो मेरे ख्याल में सिर्फ पढ़ के नहीं, देख के भी आप जो ग्रास्प करते हो, जो ले लेते हो उनसे, वो भी बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल। आपका अपना जो करने का तरीका है acting, एक तरह से कहिए कि कैरेक्टर में बदलना, पढ़ने और ट्रेनिंग की तो एक चीज़ होती है, उसके बाद फिर आप स्टेज पे परफॉर्म करती हैं, स्टेज के बाद टेलीविज़न, सिनेमा, पढ़ना, सीखना और उसे अप्लाई करना, ये सब के बीच में और ख़ास तौर पर इतने बड़े एक प्रोडक्शन में आप काम कर चुकी सर रिचर्ड एटनबरा के साथ, ये सब कुछ मिला लें अगर तो, और आप हमको बताएं, हमारे देखने वालों को और ख़ास तौर पर उन एस्पायरेंट एक्टर्स को, कैसे आप कैसे बनती हैं दूसरा दूसरा आदमी, दूसरी औरत, दूसरा कैरेक्टर?
मेरा तो आ, मैं धीरे धीरे बनती हूँ, ड्यूरिंग रिहर्सल्स होता है। जब आप संहिता पढ़ते हो, स्क्रिप्ट पढ़ते हो, एक दिमाग में आपके एक छवि आ जाती है कि ये ऐसे होगी, लेकिन उस पे ही मैं कायम रहती हूँ ऐसा नहीं। ड्यूरिंग रिहर्सल्स मुझे धीरे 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 वो उस कैरेक्टर के बारे में पता चल जाता है। और रिहर्सल्स में वो हम कहते हैं कि जो चॉइसेस हैं आपके सामने, वो ये ऐसा क्यों बिहेव करेगी, ये ऐसा क्यों बिहेव करती है, वो सोच के, वो देख के, वो सुन के, क्योंकि बाकी एक्टर्स, बाकी कैरेक्टर्स भी आपकी कैरेक्टर के बारे में बात कर रहे हैं, तो उनका क्या नज़रिया है, और ऐसे धीरे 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 मेरी कैरेक्टर बिल्डअप होती है। उसमें मेरे अपने खुद के एक्सपीरियंसेस भी होते हैं। जैसे <laughs> मुझे याद है मैंने एक प्ले किया था मित्राची गोष्ट, जिसमें मैंने लेस्बियन का रोल किया था। अब लेस्बियन के बारे में पढ़ना और कल्पना करना एक और बात है। एक एक्सपीरियंस मैं आपको बताती हूँ जिससे मुझे बहुत हेल्प मिली। उस वक्त मैं दादर से पार्ला जाती थी in train. This was I think after Gandhi, eighties में, और तब तक Gandhi रिलीज़ नहीं हुई थी तो I could <laughs> आसानी से मैं जा सकती थी। तो मैं जाती थी आ, कुछ साढ़े आठ बजे, क्योंकि नौ बजे की हमारी रिहर्सल हुआ करती थी। तो जाते वक्त इतनी, आजकल जितनी भीड़ होती है उतनी भीड़ नहीं हुआ करती थी। मैं I am talking about eighty, eighty one, eighty one, eighty. तो आ, मुझे अच्छा लगता था दरवाज़े पे खड़ा रहना, हवा आती थी, अच्छा लगता था, तो मैं दरवाज़े पर खड़ा रहती थी। एक दिन स्लो ट्रेन थी, इसकी वजह से एक दिन एक थर्ड ये एक वो सामने आके खड़ा हो गया। लेडीज़ कंपार्टमेंट था, चलो ठीक है, सामने आके खड़ा हो गया। दूसरे स्टेशन पे जब गाड़ी रुकी, कुछ औरतें नीचे उतरी, कुछ औरतें ऊपर चढ़ी, पाँच छः ही होंगी, लेकिन उन्होंने उसको इस तरह से देखा, वो नज़र मैं यानी ये थोड़ा सा कि क्या यहाँ क्यों खड़ा है, you know, हालांकि किसने बोला नहीं कि उतर जाओ, लेकिन एक होता है ना रिजेंटमेंट जो होती है, वो कहीं उस नज़र में दिखी मुझे। अब आप सोचिए, मैं लेस्बियन कैरेक्टर कर रही हूँ, ये सामने ये कहीं पे वो पैरेलल्स मुझे दिख रहे थे। जब मैं तीसरे स्टेशन पे मैं उसी की ओर देख रही थी कि क्या उसकी रिएक्शन हो हो सकती है, क्या उसकी रिएक्शन होगी, अचानक उसकी मेरी नज़र मिली।
मिली
He maybe he smiled and he left. और वही मेरे दिमाग में था कि how he is taking और मैंने क्या करना चाहिए, उसको क्या लगा होगा। And I started finding out the parallels in in my performance.
कि एक उसमें ऐसे वो था कि जो मेरी फ्रेंड है, फीमेल फ्रेंड, तो उसका बॉयफ्रेंड है और ही कैचेस अस, और वो बहुत गलत सलत बातें करता है, आउटबर्स्ट होता है उसका, और कहता है कि तुम लोग, तुम जैसे लोगों को भरे चौक में चाबुक से मारना चाहिए वगैरह वगैरह वगैरह। And that time I mean कैसे क्या रिएक्ट करें कोई, तो वो कहीं मुझे हेल्प मिली। सो इट्स not कि मैं सिर्फ पढ़ के, क्योंकि एक तो होता है नेचुरल आ जाता है या फोर्स्ड होता है लेस्बियनिज्म, तो वो थी नेचुरल ही थी, लेकिन उसको पता था मैं कुछ अलग हूँ। उस तेंदुलकर का ही प्ले है मित्राची गोष्ट, फ्रेंड स्टोरी, उसको पता है मैं अलग हूँ, और वो अलग होना उसके लिए क्या हो सकता है, you know, तो वो एक एक एक्सपीरियंस, और वो शायद कहीं मैंने इनकॉर्पोरेट मन में कर लिया होगा, मे बी लोगों को पता नहीं चला, लेकिन वो मेरे लिए बहुत ख़ास था।
हम्म हम्म। बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि स्क्रिप्ट तो एक दूर तक आपका साथ निभाती है, उसके बाद ये जो जो आपने ट्रेन और ये यौन की बात की, वो तो बिल्कुल एक आपका लाइव एक्सपीरियंस है तो जिसको आपने इंटीग्रेट किया, तो उससे एक अलग।
जी। तो ये ये हाँ।
मैं इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए ख़ासतौर पर मैं पार्टी के उस सीन के बारे में पूछता हूँ जो शायद मनोहर जी के साथ आपका है, आ, और वो इतना कन्विंसिंग है कि मतलब ये जो हस्बैंड वाइफ रिलेशनशिप में वो जो एक, एक कहीं एक जगह पे क्लाइमेक्स, मतलब वो एक हाइट है जहाँ पर उसका वो एक आउटबर्स्ट है, और जबकि आप पति पत्नी के रूप में देखें तो Jaidev Ji के साथ आपके तो अच्छे, अगर ऐसे देखें पर्सनल रिलेशन आप लोगों के तो अच्छे चल रहे थे, तो वो कन्विक्शन और एज अ व्यूअर मुझको बिल्कुल लगता है कि ये तो ये क्या हो गया, मतलब एक मोमेंट के लिए एक कमाल की ये, की सिचुएशन पैदा हो गई।
जी जी। या मुझे मुझे ऐसे लगता है वो सिर्फ एक ही, मैंने एक एग्जांपल दिया, लेकिन कहीं थोड़ा बहुत थोड़े बहुत फ़र्क के साथ हर कैरेक्टर में कहीं ना कहीं ये मुझे आ, मिलता है। And as a Rohini Hattangadi मैं मैं उसमें अपने आप को ढालना वगैरह ये बहुत दूर की बातें हैं, लेकिन वो समझना बहुत ज़रूरी है। ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है, और वो अंडरस्टैंडिंग अगर आपके कैरेक्टर में आ गया तो I think sky is the limit, आप कुछ भी आ, वो कर सकते हो। आ, हमेशा वही एक्सपीरियंस, यानी अगर मुझे वेशा का काम करना है तो ये नहीं है कि मैं वैश्यावस्थी में जाके कुछ करूं, आपकी अपनी इमेजिनेशन भी होती है, लेकिन अगर पैरेलल कहीं मिल जाए
हम्म, तो उसमें एक वैल्यू एडिशन हो जाता।
तो वैल्यू एडिशन होती है।
हम्म।
तुमने जो लिखा है सब बकवास है।
तुम और क्या ही कह सकती हो।
प्रेम खोखला और निरर्थक जान पड़ता है, इसकी क्या माने?
चलो तैयार हो जाओ।
प्रेम खोखला जान पड़ता है यानी क्या? क्यों खोखला जान पड़ता है? तुम मुझसे प्रेम नहीं करते?
करता हूं।
करता। ठीक है, मान लेती हूँ।
और कभी-कभी करते वक्त भी, I mean during performance, कभी-कभी आपको ऐसे ऐसे हो जाता है कि oh my God, this is the moment, you know, ऐसा भी कभी-कभी होता है। And that moment if you really catch it, then I think आपके लिए वो बहुत सेटिस्फैक्शन देता है।
तो आपसे यहाँ ज़रूर ये पूछेंगे कि इतनी तरह के आ, के कैरेक्टर्स हैं समाज में, इतनी तरह की स्थितियाँ हैं, कोई आपको लगता है कि कोई एक ऐसा कैरेक्टर जिसको आप जीना चाहती थी लेकिन उस तरह की फिल्म में उस तरह का नाटक अभी तक नहीं आया, आपको उसे ज़रूर कहीं पर परफॉर्म करना है?
I don't know, मैंने इतने सारे uh, किए हैं, यानी right from Sultan Razia to I mean एक फोक प्ले में भी काम किया है मैंने। uh, ऐसा ऐसा तो कुछ वो नहीं है, uh, क्योंकि काम करना है तो वो तो है <laughs> लेकिन एक ऐसा मैं नहीं वो कर सकती हूँ कि ये है ये है। लेकिन मैंने शेक्सपियर अभी तक एक भी नाटक नहीं किया है।
अच्छा।
I would love to do Shakespeare play, वो ही सिर्फ uh, मेरे दिमाग में है अभी कि uh, क्योंकि काफ़ी सारे Plays हुए हैं मेरे, काफ़ी सारे कैरेक्टर्स भी हुई हैं, लेकिन शेक्सपियर अभी तक नहीं किया है कोई भी, I mean no adaptation या वो नहीं किया है। So I would like to do.
आपकी अपने प्रिय अभिनेता अभिनेत्रियां कौन हैं?
मतलब जब से आपने होश संभाला फिल्में नाटक देखते हुए, चाहे वो मराठी के हों, हिंदी के हों, अंग्रेज़ी के हों, दुनिया भर की फिल्में हों, आपको कौन अभिनेता बहुत चकित कर देते हैं कि ओह क्या कर दिया?
मेरिल स्ट्रीप।
हम्म, हम्म।
और उनकी देखती हूँ तो, तो she she changes according to the character and even her speech and आप यानी अरे उस उस कैरेक्टर में तो ऐसा बोल रही थी, इस कैरेक्टर में ये बिल्कुल वही लग रही है, है कहाँ की ये, <laughs> ऐसे हमेशा लगता है। And I think Meryl Streep, I really love her, her performances, all her performances. अगर देखा जाए तो I was as a student और as a young person I was fan of Sanjeev Kumar. Fan ही कहूँगी मैं, अ, बहुत अच्छे लगते थे मुझे वो। और कभी अ, जब शुरू किया काम तो ऐसे लगने लगा कि नहीं कभी एक बार तो मैं काम करूँ उनके साथ, ऐसा था, लेकिन मौका नहीं मिला। आई मीन ये दो नाम तो हैं, अ, बाकी बहुत सारे नाम हैं, अ, लेकिन मेरिल स्ट्रीप is
हम्म, हम्म। अच्छा, तो खाली वक्तों में जब आपके पास बहुत बैक टू बैक असाइनमेंट्स नहीं होते तो क्या करने का दिल करता है कि अब, अब, अब वक्त खाली है, अब इसको, अब ये करते हैं, चलो।
<laughs> मुझे कुकिंग बहुत पसंद है। कुकिंग यानी डे टू डे तो कंटाला आता है, वो वो तो नहीं, लेकिन नई नई रेसिपीज़ ट्राई करना बहुत अच्छा लगता है। तो कभी ऐसा होता है तो बहुत प्रिपेयर करके ये ये सब चीज़ें हैं, अब मैं ट्राई करूँ, ऐसे होता है। वो एक मेरा फेवरेट पास टाइम है। शॉपिंग वॉपिंग करने का इतना शौक़ नहीं है बाहर जाने का, क्योंकि हुआ ये कि जब मैं बिज़ी थी तब जब भी मौका मिलता था I used to be at home और नहीं घर को संभालना है, घर को संभालना है। तो ऐसा नहीं था कि हाँ वक्त मिला है तो चलो पिकनिक पे जाते हैं, ये ये कभी नहीं मेरा हुआ। शायद उसकी वजह से my mind is has been trained कि नहीं चिल आउट एट होम, ऐसा थोड़ा सा शायद हुआ होगा। लेकिन कभी मौका मिला तो, तो नाटक वाटक देखना, जो बैकलॉग्स बहुत होते हैं मेरे नाटक के, फिल्म्स के बैकलॉग्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो कभी वो भी कहीं कंपनी मिल जाए तो वो हो जाता है। But these are my favourite pastimes कि घर पे रहना, चिल आउट एट होम। <laughs>
अच्छा, फिर आपने अलग-अलग दौरों में अलग-अलग शूटिंग एनवायरनमेंट में भी काम किया, टीमिंग की एक तरह से कहिए कि अगर Saeed Mirza के साथ अगर शुरू किया तो फिर आपने रिचर्ड एटनबरा के साथ भी किया और बिल्कुल टेलीविज़न का बिल्कुल जो न्यू एज एक वर्किंग एटमॉस्फेयर है उसमें भी काम किया।
आप ये सबको अपने ही प्रोफेशन में रहते हुए कैसे देखती हैं इस पूरे बदलाव को? कुछ आपको शिकायतें, कुछ सजेशंस कुछ होते हैं?
<laughs> आ, <laughs> बदलाव तो बहुत आए हैं। एक तो मुझे याद है जब सर रिचर्ड को मिलने गई थी तो मुझे बताया गया कि आपका एक फ़ोटोग्राफ ले आइए, और मेरे पास फ़ोटोग्राफ नहीं था अपना। <laughs> और आजकल मैं देखती हूँ काम से पहले पोर्टफोलियो तैयार होता है इनका और फ़ोटो शूट्स होते हैं और पूरा तैयार हो जाता है। बट you know उस काम के प्रति जो maybe the times have changed, the mediums have changed, maybe हमारे ज़माने में जब हम स्ट्रगल किया तब टेलीविज़न आया ही था, तो मैक्सिमम टेलीविज़न में जाना, और उसकी वजह से थिएटर का लव तो था ही, लेकिन theatre was not a stepping stone to go into films, it was not. लेकिन अभी uh, बच्चे एम कर लेते हैं कि वहाँ जाना है, वो हम में शायद नहीं था, और वहाँ जाने के लिए जो कुछ करना है वो कर लेते हैं, लेकिन वो भूल जाते हैं कि ये स्टेप बाय स्टेप ही होता है। वो शायद वो, वो करना ज़रूरी है उनको कि नहीं, फिल्म में जाना तो ठीक है, लेकिन उससे पहले की प्रिपरेशन आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी। वो थोड़ा सा मुझे अलग सा लगता है। दूसरा, जो पहले के ज़माने में जो हमने देखी है फिल्में, उसमें जो I won't say सीख थी, लेकिन उसमें जो थीम्स हुआ करती थी, सोशल थीम्स हुआ करती थी, कुछ बताना चाहते थे लोगों को, मैं अलर्ट करना चाहते थे। मैं ये नहीं कहूँगी कि प्रोपागेंडिश वगैरह ऐसी नहीं थी या समाज को मैसेज देना ऐसे भी नहीं कहूँगी, लेकिन वो कुछ कहना चाहते थे किसी चीज़ के बारे में। वो आजकल मुझे कम दिखती है। है नहीं है ऐसा नहीं है, लेकिन वो बहुत कम दिखती है। ज़्यादातर उनका स्ट्रेस होता है मनोरंजन पे, और हमको ये बताया है कि it's more than मनोरंजन, it's more than just entertainment. तो उससे कुछ भाष्य करना चाहते हैं, ऐसा शुरू में होता था। यानी आप पुरानी फिल्में ले ले तो हर फिल्म में आपको कुछ ना कुछ ऐसे मिलेगा, बट now days बहुत कम फिल्मों में वो आपको नज़र आता है। ये थोड़ी सी <laughs> मुझे लगता है ऐसे।
तो हम लोग रोहिणी जी बातों के बिल्कुल आखिरी हिस्से में पहुँचे हैं। हम आपसे ये ज़रूर जानना चाहेंगे कि जो ज़िंदगी आपने चुनी, बेशक अपने शौक़ की वजह से ही, जो आपने बहुत छुटपन में महसूस कर लिया था कि आपको स्टेज पे रहना, डांस करना, acting करना पसंद है, जिससे आपको सुख मिलता है, तो जो ज़िंदगी आपने चुनी और जिसमें आप आगे बढ़ रही हैं, अब अगर थोड़ा-थोड़ा कभी उसको पीछे मुड़कर देखना होता है या उस पर कुछ प्रश्न खड़ा करना होता है, किस नतीजे पे पहुंचती हैं कि ये कैसा जीवन है?
आ, <laughs> कहें तो बहुत आसान है, क्योंकि ये नहीं हुआ है कि मैंने कुछ आ, कुछ बहुत बड़ी एम्बिशन रखी हो और वो पूरी नहीं हुई, ऐसा नहीं हुआ है। Maybe I went with the flow of it, तो शायद वो नहीं है uh, मेरे दिमाग में। नो फ्रस्ट्रेशन कि मुझे ये करना था और ये नहीं कर सकी और ये कर सकी और ये नहीं कर सकी, ये मेरे दिमाग में नहीं है। और अगर मुझे पूछा जाए कि आप वही ज़िंदगी फिर से जीना चाहती हो तो हाँ, मैं जीऊँगी। जो मुझे जो मेरा शौक़ जो था वो मेरा प्रोफेशन बन गया है। और जिस जो भी आप काम करते हो उसमें आपका दिल हो तो डेफिनेटली वो काम काम नहीं लगता है, वो एन्जॉयमेंट हो जाती है। और उस तरीके से मुझे लगता है बहुत लेट मुझे पता चला कि I love this and जो प्रोफेशन है मेरा, I love doing characters, I love doing and through that मुझे लगता है मैं आदमी को पहचानने लगी हूँ ज़्यादा। सो, कभी कभी ऐसे लगता है कि यही प्रोफेशन है जो मुझे सामने वाले को समझने की अपॉर्चुनिटी दे रहा है, आदमी को समझने की अपॉर्चुनिटी दे रहा है, क्योंकि वो मैं नहीं हूँ। और मुझे लगता है यही प्रोफेशन मैं चुनूंगी। <laughs>
<laughs> अब आप हमारे लिए कुछ गाकर सुनाइए, किसी नाटक या किसी नाटक या किसी <laughs>
अरे बाप रे, मैं मैं गाती नहीं हूँ, मैं गाती नहीं हूँ, मैं कंसुरी हूँ। <laughs> मैं गाती नहीं हूँ।
देखिए, डांस की वजह से कुछ गायन तो आ ही जाता, फिर आपने तो भरतनाट्यम और
नहीं नहीं, देखिए ये होता है ऐसे है, मैं, मेरा पहला ही प्ले था <laughs> जिसमें I was doing a character of devadasi who Marathi की पहली संगीतकार आप कहते हैं हीराबाई पेडनेकर।
हम्म, हम्म।
तो संगीतकार तो गाना था और <laughs> हृदयनाथ मंगेशकर जी को बुलाया गया और उन्होंने पूछा आप गा के दिखाइए, मैं नहीं गा सकी उनके सामने।
हाँ।
मैंने कहा मैं तो फिर डॉक्टर साहब थे उसमें, डॉक्टर लागू, माय फर्स्ट प्ले, और वो शुरू करते थे गाना और मैं उनमें उनके साथ एक दो लाइनें गा लेती थी और बस उतना ही था, जस्ट दिखाने के लिए कि हाँ ये सिंगर है।
हम्म हम्म हम्म।
तो गाना मैं नहीं गा सकती।
ठीक है।
<laughs>
अच्छा ठीक है। फिर आप हमको कोई एक डायलॉग जो आपको बहुत पसंद है, हालांकि उसे स्टेज पर करना ज़्यादा अच्छा होता है और को एक्टर्स के साथ करना <laughs> अच्छा होता है, लेकिन कोई एक डायलॉग हमारे लिए याद कीजिए, थोड़ा इमोट करते हुए।
अरे बाप, ऐसा डायलॉग तो एक ही वो अग्निपथ का एक है, लेकिन मैं तेलुगु डायलॉग <laughs> आपको बोल के दिखाऊंगी क्योंकि मैंने तेलुगु, तमिल, मलयालम, मराठी, हिंदी, अंग्रेज़ी, गुजराती, कन्नड़ा, ये ऑल साउथ इंडियन लैंग्वेजेस में मैंने काम किया है।
जी जी। मराठी, हिंदी, अंग्रेजी,
गुजराती प्ले करती हूँ, लेकिन एक मुझे तेलुगु डायलॉग याद है और मुझे अच्छा लगता है वो। భూమి గుండ్రంగా ఉంటుందట, అమెరికా సరిగ్గా అవతల వైపు ఉందంట, ఇప్పుడు మన నెత్తి మీద వాడి, వాడి నెత్తి మీద మనం ఉన్నాం, ఏం చేస్తాము? <laughs> अभी इसका मतलब భూమి భూమి గుండ్రంగా ఉంటుందట, गोल है।
मतलब क्या हुआ? हाँ। अच्छा।
అమెరికా సరిగ్గా అవతల వైపు ఉంట, అవతల नीचे है, సరి సరిగ్గా यानी ठीक नीचे है।
हम्म, नीचे,
ఇప్పుడు इसलिए మన నెత్తి మీద వాడి वो वो हमारे सर पे और हम उनके सर पे। अब बोलिए।
अच्छा। <laughs>
<laughs> ऐसा ये एक तेलुगु डायलॉग था।
हाँ।
और एक मलयालम भी डायलॉग मुझे याद है, സ്വന്തമായി ബുദ്ധിമുട്ടി കാശുണ്ടാക്കും പോലെ അതിൻ്റെ വില അറിയോ। <laughs> यानी खुद जब कमाओ तो पैसे की कीमत पता चलती है।
हम्म हम्म।
<laughs> ये उस हाँ,
तो फिर मराठी में भी फिर सुनाइए, मराठी में।
एक जो लोगों को अच्छा लगता है वो अग्निपथ का डायलॉग है, अपने हाथ धो ले विजय, तेरे हाथ इतनी जल्दी नहीं धुल सकते, तेरे पिताजी कहा करते थे इंसान को जानवर से इंसान बनने में सदियां बीती, पर तुझे इंसान से जानवर बनने में ज़रा भी वक्त नहीं लगा।
क्या बात। <laughs> तो बहुत शुक्रिया रोहिणी जी, आप हमारे लिए आई हमारे प्रोग्राम में और हम लोगों ने इतनी बातें की। कुछ और ऐसी बात जो आप और कहना चाहती हैं इस वक्त कहिए ताकि हम लोग ये बातचीत वाइंड अप करें।
<laughs> अ, नहीं, बात तो वही कि अगर इस प्रोफेशन में आना है तो ग्लैमर पे ध्यान मत दीजिए, काम पे ध्यान दीजिए, बस उतना ही मैं कहूँगी। और दूसरा, मैं भी मेरे सामने जो कुछ उदाहरण है उसकी वजह से मैं बोलती हूँ कि जो मैंने पहले भी कहा कि पहले घर देखो बाद में, तो ऐसा मत कीजिए। <laughs> अपनी बहुओं को भी थोड़ा सा बढ़ावा दे तो अच्छा रहेगा। <laughs>
तो हम समझते हैं कि ये जो आखिर में आपने संदेश की शक्ल में ये बात कही, हमारे देखने वालों को पसंद आई होगी और उससे वो रोशनी लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया रोहिणी जी, आपने हमारे लिए इतना वक्त दिया।
Thank you.
प्रोग्राम guftugu में आज हमारे साथ थी जानी मानी एक्टर Rohini Hattangadi. कुछ कहना चाहते हो तब हमें लिख सकते हैं guftugu at rekhta dot O R G पर।